Hello everyone, welcome to Teachers Clock. Hope that all of you are fine. आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान के बारे में। हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान की मुसीबतें रुकने का नाम ही नहीं ले रही और एक के बाद एक नई इंटेंसिटी के साथ सामने आ रही हैं। जब ऐसे माहौल है पाकिस्तान में कि वो महँगाई से, इन्फ्लेशन वहाँ पे लगभग 40% तक पहुँच चुका है, महँगाई से परेशान है, गरीबी से परेशान है, लोगों को खाना नहीं नसीब हो रहा है दो वक्त का। इन सारे माहौल में इकोनॉमिक वहाँ की जो है वो पूरी क्राइसिस में चल रही है, बर्बाद हो चुकी है। इकोनॉमी का इस तरह का बुरा हाल है कि फंड्स की जो ज़रूरत है इकोनॉमी को रिवाइव करने में, वो वहाँ की गवर्नमेंट जो है वो इकट्ठा नहीं कर पा रही है, वो आ, उसका इंतज़ाम नहीं कर पा रही है। और वहाँ के जो लीडर्स हैं, आपके वहाँ के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, अगर उनकी रीसेंट पॉलिसीज या फिर रीसेंट क्या कह सकते हैं फॉरेन कंट्रीज में जो विजिट है उसको देखा जाए तो वो भी काम नहीं आ रहे हैं। रिसेंटली आईएमएफ को उन्होंने ये रिक्वेस्ट की थी कि एक लोन रेज करने के लिए, ताकि वो अपनी कंट्री और इस अपने देश, अपने देशवासियों को इस सिचुएशन से उबार सके। लेकिन आईएमएफ भी बहुत, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड भी बहुत सजग हो चुका है, क्योंकि पाकिस्तान पे पहले से ही जो कर्जे हैं वो अभी तक वो चुका नहीं पाया है और आगे किस बेसिस पे चुकाएगा उसका कोई भी स्कोप नजर नहीं आ रहा है। इस वजह से आईएमएफ ने उनके बेल के जो, सॉरी not bell, लोन के जो रिक्वेस्ट है अगेन एंड अगेन उसको खारिज करते जा रही है और लोन अप्रूव नहीं हो रहा। ऐसे में पाकिस्तान पा, पाकिस्तानी लीडर्स जो इतने ज्यादा परेशान हैं, हताश और निराश हो रहे हैं, वो रुख करते हैं आपका आ, ये America की तरफ। लेकिन रिसेंटली पाकिस्तान के शहबाज शरीफ ही बहुत ही ज्यादा ऐठन दिखा रहे थे। अब ये ऐठन किस बात की? ऐठन इस बात की थी कि इन सारे प्रॉब्लम्स में, इस तरह के माहौल में भी जहां हमको खाना नहीं नसीब हो रहा है, कोई भी हमारे ऊपर विश्वास नहीं जता रहा है, हम रशिया से सस्ते दामों में तेल खरीद पाए थे। खैर, अब उसके बाद इतनी चौड़ दिखाने के बाद फिर America ने उल्टे मुंह के उनको खिला दी। आईएमएफ को जो आईएमएफ जो लोन रेज करता पाकिस्तान में, उसमें अगर America का सपोर्ट हो जाता तो वो चीजें एक बिल्कुल आसान हो जाती पाकिस्तान के लिए। लेकिन America ने ऐसा नहीं कहा, नहीं ना कहा आईएमएफ को और ना ही इस तरह का सपोर्ट दिखाया। वहीं दूसरी तरफ अगर पाकिस्तान रुख करता चाइना का, तो चाइना के का जो रवैया है वो तो और भी डेंजरस होता, क्योंकि चाइना ने पाकिस्तान की इकोनॉमी को बर्बाद करने में बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन किया है। अंदरी और इंटरनल तौर पे उसके एडमिनिस्ट्रेशन को, उसके पॉलिटिकल सेटअप को बहुत हद तक बर्बाद कर दिया है। इतने पर भी चाइना उनको लोन देने में या फिर उनको फाइनेंशियली फंड्स देने में, हेल्प करने में तैयार हो जाता है, लेकिन नॉट फ्री ऑफ कॉस्ट, इतनी आसानी से नहीं और फ्री में नहीं। ऐसा इसलिए है क्योंकि चाइना कभी किसी के लिए कुछ फ्री में नहीं करता। आप याद करिए श्रीलंका जब अपने हम्बनटोटा पोर्ट को या फिर बंदरगाह को बनाने के बारे में जब सोचा तो उसने उसको जो फंड की जरूरत पड़ रही थी वो उन्होंने उधार लिया, उस लोन को लोन लिया उन्होंने चाइना से, जिसको वो किसी न किसी कारणवश अपनी इकोनॉमी सही नहीं थी या जो भी हो वापस रीपे नहीं कर पाई। तब चाइना ने क्या किया, वो बिल्कुल भी ऐसे नहीं है कि नहीं ठीक है हम थोड़े से नरम पड़ जाएंगे, नहीं। तब चाइना ने क्या किया, उनके उस पोर्ट पे कब, कब्जा कर लिया। इस तरह से इसी इंसिडेंट को ध्यान में रखते हुए पाकिस्तान ये गलती नहीं करेगा, एटलीस्ट ये गलती तो नहीं करेगा। तब पाकिस्तान ने, शहबाज शरीफ ने रुख किया इस्लामिक कंट्रीज के तरफ, जो मुस्लिम, मुस्लिम देश हैं, इस्लामिक देश हैं, उनके तरफ रुख किया, लेकिन वो देश भी उनकी सहायता करने में कोई इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं। किसी ना किसी तरीके से आप ये कह लें कि बार बार रिक्वेस्ट करने से या फिर उनके पैरों पे गिरने से यूएई ने ये अग्री किया कि ठीक है हम आपको लोन देंगे, हम आपको फंड्स देंगे, लेकिन इतनी आसानी से नहीं, फ्री नहीं देंगे। कंडीशन एक रहेगी, एक शर्त पे। वो शर्त क्या रहेगी? तो पाकिस्तान के अब इतने बुरे दिन आ गए कि वो अपनी चीजों को गिरवी रखना, अपनी नेशनल जो प्रॉपर्टी है या फिर जो, जो भी एसेट है उनको गिरवी रखना शुरू कर दिया है। तो यूएई को के पास पाकिस्तान गिरवी रख रहा है अपना कराची पोर्ट। जी हाँ, वो कराची पोर्ट जो पाकिस्तान के अर्थव्यवस्था की रीढ़ मानी जाती है। पाकिस्तान के इस कराची पोर्ट पे अभी प्रेजेंट 33 ऐसे बर्थ हैं, बर्थ यानी घाट, वो रनिंग स्टेज में है, मतलब वहां पे जो भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है वो रनिंग कंडीशन में है। अब इन 33 बर्थ में से 4 ऐसे बर्थ होंगे जो यूएई पूरी तरीके से कंट्रोल करेगा। कितने सालों के लिए? तो 50 सालों के लिए। 50 साल तक ये जो उनकी प्रॉपर्टी है, पाकिस्तान की प्रॉपर्टी, वो गिरवी रहेगी यूएई के पास। क्यों? क्योंकि वो उन्हें लोन अप्रूव कर रहे हैं।
अब इसके बाद ये कुछ नया नहीं है जो हो रहा है या पाकिस्तान इस तरीके के काम कर रहा है। अपने इस मुसीबत और तंगी से निकलने के लिए पाकिस्तान ने अपने पास्ट में भी इस तरह के कई सारे काम किए हैं। न्यूयॉर्क में पाकिस्तान का एक फेमस होटल है द रूजवेल्ट रूजवेल्ट होटल। इस होटल को भी न्यूयॉर्क गवर्नमेंट को पाकिस्तान ने गिरवी रख दिया था 22 करोड़ डॉलर्स में तीन साल के लिए। इतना ही नहीं, वहाँ न्यूयॉर्क में ही वॉशिंगटन में पाकिस्तान की जो एम्बेसी है उसकी डिफेंस बिल्डिंग को भी बेचने के बहुत सारे कई सालों से, तकरीबन आपका nineteen nineteen ninety nine two thousand से ये बात चल रही है कि उस डिफेंस बिल्डिंग को भी बेच दिया जाए ताकि जो फंड्स हैं वो प्रॉपर हो। और ये वहां पे क्लैरिफिकेशन, जस्टिफिकेशन ये दिया जा रहा है कि उस डिफेंस बिल्डिंग का अब कोई प्रॉपर प्रैक्टिकल यूज नहीं है, सो बेटर टू सेल, और वो जो फंड्स आएंगे वो फिर कि, किसी और इंपॉर्टेंट जगह पे यूटिलाइज होंगे। मतलब इतने बुरे दिन आ गए हैं पाकिस्तान के कि वो अपने जो भी एसेट है वो उनको बेच करके अपने लोगों को दो वक्त की हो सकता है कि रोटी देगा। लेकिन अगर सही तौर पे माने, जमीनी तौर पे अगर देखें तो पाकिस्तान के जो एलिट्स हैं, यानी वहां के जो सो कॉल्ड अमीर लोग हैं, रिच पीपल हैं, वो उन उनको फंड्स की कमी नहीं है, उन, उनके रख रखाव, उनके लग्जरीज में कोई कमी नहीं है, लेकिन जो वहां की मिडिल क्लास की जो जनता है, लोअर मिडिल क्लास की जो जनता है, बिलो पॉवर्टी लाइन की जो जनता है, ये लोग बहुत ही ज्यादा सफर कर रहे हैं। और यही वो स्तंभ होते हैं जो किसी भी देश के इकोनॉमी को बूस्ट करते हैं। आखिर यहाँ पे अब इन सारे सिनेरियो में ये चीज साबित होती है कि पाकिस्तान का जो पास्ट है वो उन्हें हॉन्ट कर रहा है। अगर आप दूसरों के लिए कांटे बिछाओगे तो ऑब्वियसली आपके लिए इन फ्यूचर कोई फूल नहीं बिछाने वाला। मेरे हिसाब से तो, हमारे हिसाब से तो पाकिस्तान को अभी भी सीख लेनी चाहिए और ग्राउंड वर्क करके कुछ अपने से, खुद से भी चीजों को और अपनी इकोनॉमी को स्टेबल करने की कोशिश करनी चाहिए। होप that कि इस इन सारे तर्कों से आप भी सहमत होंगे। आपके क्या व्यूज हैं इस इस पूरे मामले पे? Do let us know in our comment box. Will meet in the next video. अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो please subscribe our channel, video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Till then take very good care of yourself and thank you very much.